नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे HP GK के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो mainly previous HPSSC Hamirpur के एग्ज़ाम में ये क्वेश्चंस पूछे गए थे। तो फ्रेंड्स, इन क्वेश्चंस के मैं आपको जितने भी आंसर बताऊंगा वो फाइनल आंसर की के अकॉर्डिंग ही बताऊंगा जो H P boss sorry H P S S C Hamirpur board ने जारी की थी। तो फ्रेंड्स, आपने क्या करना है, इन क्वेश्चंस के शॉर्ट फॉर्म में नोट्स ज़रूर बना लेने हैं क्योंकि रिवीजन के टाइम ये क्वेश्चंस आपको काफ़ी हेल्पफुल साबित होंगे। तो फ्रेंड्स, अगर आप HP TET की तैयारी भी कर रहे हो तो इसके लिए भी मैंने एक अलग से प्लेलिस्ट बनाई है जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। आप वहां पर जाकर वीडियोस देख सकते हो। वहां पर आपको HP TET के रिगार्डिंग हंड्रेड प्लस वीडियोस आपको देखने को मिलेंगी। तो फ्रेंड्स, ये क्वेश्चन जो आज हम डिस्कस करेंगे HP GK के, ये क्वेश्चंस आपको आगामी H P S S C, J B T commission, S I conductor, J O I T post, post code नौ सौ पैंसठ और वेरियस एग्ज़ाम जो हमीरपुर बोर्ड द्वारा कंडक्ट किए जा रहे हैं और आगे भी किए जाएंगे, उन सभी एग्ज़ाम में ये क्वेश्चंस आपको काफ़ी हेल्पफुल साबित होंगे। तो फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट में बोला गया है कि गांधी जी पहली बार शिमला कब आए थे? When Gandhi ji visited Shimla for the first time. काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, कई बार ये क्वेश्चन पूछा गया है। तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। गांधी जी पहली बार जो शिमला आए थे वो उन्नीस सौ इक्कीस में आए थे, ये भी आपने याद रखना है। ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर थर्ड, थर्ड पे चलते हैं। इसमें बोला कि भारत में शिमला को ब्रिटिश राज्य की ग्रीष्मकालीन राजधानी किसने बनाया था? Who designated Shimla as the summer capital of British empire in India. तो भारत में शिमला को ब्रिटिश राज्य की ग्रीष्मकालीन राजधानी किसने बनाया था? क्वेश्चन नंबर थर्ड का जो राइट आंसर है वो आपका ऑप्शन नंबर बी है। ऑप्शन नंबर बी जो है सर जॉन लॉरेंस जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। Sir John Lawrence designated Shimla as the summer capital of British empire in India. तो ऑप्शन नंबर बी जो है इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। क्वेश्चन नंबर फोर्थ पे चलते हैं। Himachal road transport corporation H R T C came into being in which year. तो हिमाचल सड़क परिवहन निगम एच आर टी सी किस वर्ष अस्तित्व में आया था? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपको पता होगा एच आर टी सी की जो स्थापना हुई थी वो दो अक्टूबर उन्नीस सौ चौहत्तर को हुई थी। तो ऑप्शन नंबर ए जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। हिमाचल पथ परिवहन निगम की की जो स्थापना थी अस्तित्व में कब आया था? ये दो अक्टूबर उन्नीस सौ चौहत्तर को आया था। ये आपने नोट नोट डाउन कर लेना है। तो ऑप्शन नंबर ए जो है इस क्वेश्चन इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ पे चलते हैं। Sun temple is located at which place in Himachal Pradesh. Himachal Pradesh में सूर्य मंदिर किस स्थान पर स्थित है? तो ये नीरथ में है, डिस्ट्रिक्ट शिमला में ये पड़ता है। ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। Sun temple is located at Nirath place in Himachal Pradesh. Option number D इस क्वेश्चन का राइट आंसर है, डिस्ट्रिक्ट शिमला में ये पड़ता है।
क्वेश्चन नंबर सिक्स पे चलते हैं। War memorial is located at which place in Himachal Pradesh? Himachal Pradesh के किस स्थान पर वार मेमोरियल स्थित है? तो वार मेमोरियल आपको पता होगा ये धर्मशाला में है, डिस्ट्रिक्ट कांगड़ा में ये पड़ता है। तो ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। War memorial is located at Dharamshala place in Himachal Pradesh. Option number B इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। क्वेश्चन नंबर सात पे चलते हैं। Parashar lake is located in which district of Himachal Pradesh? Himachal Pradesh के किस जिले में पराशर झील है? तो डिस्ट्रिक्ट मंडी में यह है ये। ऑप्शन नंबर ए जो है इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। क्वेश्चन नंबर आठ पे चलते हैं। हिमाचल प्रदेश का सबसे बड़ा अदरक अदरक उत्पादन करने वाला जिला कौन सा है? Which is the largest ginger producing district in Himachal Pradesh? तो हिमाचल प्रदेश का सबसे बड़ा अदरक उत्पादन करने वाला डिस्ट्रिक्ट कौन सा है? सिरमौर जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। सिरमौर जो है वो अदरक उत्पादन करने वाला सबसे बड़ा जिला है। क्वेश्चन नंबर नाइन्थ पे चलते हैं। हिमाचल प्रदेश में प्रथम पंचवर्षीय योजना के लिए कुल आवंटित धनराशि लगभग कितनी थी? The total funds of allocation for the first five year plan in Himachal Pradesh was nearly. तो हिमाचल प्रदेश में प्रथम पंचवर्षीय योजना के लिए कुल आवंटित धनराशि लगभग कितनी थी, ये आपने बताना है। ये क्वेश्चन कई बार ये क्वेश्चन पूछा गया है। तो क्वेश्चन नंबर नाइन का जो राइट आंसर है वो आपका ऑप्शन नंबर डी है, पाँच दशमलव सताईस करोड़ जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर दस पे चलते हैं। नाथपा झाकड़ी परियोजना में हिमाचल प्रदेश का अंशदान कितना है? What is the share of Himachal Pradesh in Nathpa Jhakri project? तो फ्रेंड्स ये इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर होगा क्वेश्चन नंबर टेन का वो आपका ऑप्शन नंबर डी है, पच्चीस प्रतिशत जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। हिमाचल नाथपा झाकड़ी परियोजना में हिमाचल प्रदेश का जो अंशदान है वो पच्चीस प्रतिशत है। आपने कमेंट सेक्शन में बताना है ये किस नदी के ऊपर और किस डिस्ट्रिक्ट में है ये नाथपा झाकड़ी परियोजना, ये आपने कमेंट सेक्शन में जरूर बताना है। क्वेश्चन नंबर इलेवन पे चलते हैं। The book Buddhist monastery in Himachal Pradesh is written by. Buddhist monastery in Himachal Pradesh पुस्तक के लेखक कौन है? ये तो क्वेश्चन नंबर इलेवन का जो करेक्ट आंसर है वो आपका ऑप्शन नंबर ए है, ओसी हांडा जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। The Buddhist monastery in Himachal Pradesh जो पुस्तक थी वो ओसी हांडा द्वारा लिखी गई थी। क्वेश्चन नंबर बारह पे चलते हैं। Where did Guru Gobind Singh write a major portion of Dasam Granth? तो गुरु गोविंद सिंह ने दशम ग्रंथ का जो प्रमुख अंश था वो कहाँ लिखा था? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का जो राइट आंसर है वो आपका ऑप्शन नंबर बी है, पोंटा साहिब जो है ये डिस्ट्रिक्ट सिरमौर में ये पड़ता है। तो गुरु गोविंद सिंह ने जो दशम ग्रंथ का जो प्रमुख अंश था वो पोंटा साहिब सिरमौर डिस्ट्रिक्ट में लिखा था। ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है।
क्वेश्चन नंबर थर्टीन पे चलते हैं। The oldest school of Pahari painting, तो पहाड़ी चित्रकला का जो सबसे पुरानी शैली है वो कौन सी है? क्वेश्चन नंबर तेरह का जो राइट आंसर है वो आपका ऑप्शन नंबर सी है, बसोली जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। ये पहाड़ी चित्रकला का सबसे पहाड़ी चित्रकला का सबसे पुरानी शैली है। ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। क्वेश्चन नंबर चौदह पे चलते हैं। अमृता शेरगिल शेरगिल कौन थी? Who was Amrita Shergill? तो अमृता शेरगिल आपको पता होगा ये कौन थी, ये एक प्रतिष्ठित भारतीय चित्रकार थी। ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। A an eminent Indian painter. क्या थी अमृता शेरगिल जो थी वो एन एमिनेंट इंडियन पेंटर थी, एक प्रतिष्ठित भारतीय चित्रकार चित्रकार थी। क्वेश्चन आपसे पूछ सकते हैं किस किस डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग करती थी, ये भी आपने नोट डाउन कर लेना। ये डिस्ट्रिक्ट शिमला से ये बिलोंग करती थी। क्वेश्चन नंबर पंद्रह पे चलते हैं। हिमाचल प्रदेश के किस जिले में देवसिद्ध मंदिर जो है वो स्थित है? Deotsiddh temple is located in which district of Himachal Pradesh? तो हिमाचल प्रदेश के किस जिले में देवसिद्ध मंदिर पर मंदिर स्थित है? क्वेश्चन नंबर पंद्रह का जो राइट आंसर है वो आपका ऑप्शन नंबर डी है, नन ऑफ these जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। आपको पता होगा जो देवसिद्ध टेम्पल है वो आपका हमीरपुर डिस्ट्रिक्ट में है। कहाँ पर है? हमीरपुर डिस्ट्रिक्ट में है देवसिद्ध टेम्पल जो है। ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। ऑप्शन में नहीं है तो आपने नोट डाउन कर लेना है। देवसिद्ध जो मंदिर है वो डिस्ट्रिक्ट हमीरपुर में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भुंडा उत्सव प्रत्येक डैश वर्ष के बाद मनाया जाता है। Bhunda fest ceremony is held after every every. तो भुंडा उत्सव जो है वो प्रत्येक कितने वर्ष बाद मनाया जाता है? क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन का जो करेक्ट आंसर है वो आपका ऑप्शन नंबर बी है, ये प्रत्येक बारह वर्ष बाद मनाया जाता है। तो ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। अगले प्रश्न पे चलते हैं। इसमें बोला गया कि अटल बिहारी वाजपेयी पर्वतारोहण और संबंध खेल संस्थान हिमाचल प्रदेश में किस स्थान पर स्थित है? Atal Bihari Vajpayee institute institute of mountaineering and allied sports is located at which place in Himachal Pradesh? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अटल बिहारी वाजपेयी पर्वतारोहण और संबंध खेल संस्थान जो है वो आपका मनाली में है, डिस्ट्रिक्ट कुल्लू में ये पड़ता है। ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। अगले प्रश्न पे चलते हैं। नलवाड़ मेला हिमाचल प्रदेश में किस स्थान पर मनाया जाता है? Nalwar fair is celebrated at which place in Himachal Pradesh? तो फ्रेंड्स ये क्वेश्चन जो है काफ़ी कंफ्यूज करने वाला है, यहाँ पे आपने ध्यान देना है। यहाँ पे हमसे नलवाड़ मेला पूछा है, तो नलवाड़ मेला जब आपके पास क्वेश्चन में आ जाए तो नलवाड़ मेला जो है वो सुंदरनगर में लगता है, डिस्ट्रिक्ट मंडी में। अगर आपके पास अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि नलवाड़ी जो मेला है, नलवाड़ी मेला जो है वो कहाँ लगता है, तो आपने याद रखना है ये बिलासपुर डिस्ट्रिक्ट में लगता है। अगर नलवाड़ मेला सिंपल आता है तो आपने उस क्वेश्चन का आंसर जो होगा वो सुंदरनगर होगा, डिस्ट्रिक्ट मंडी में ये पड़ता है।
क्वेश्चन नंबर एक सौ अट्ठाईस पे चलते हैं। History of Punjab hill states book was written by. तो Himachal history of Punjab hill state जो पुस्तक है वो किसने लिखी है? वो जे हचिनसन ने लिखी है। ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। क्वेश्चन नंबर एक सौ उनतीस पे चलते हैं। Shoolini university of biotechnology and management science sciences sciences is located at which place in Himachal Pradesh. काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सुलोनी जैव तकनीकी एवं प्रबंधन विज्ञान विश्वविद्यालय हिमाचल प्रदेश के किस में किस स्थान पर स्थित है? तो ये डिस्ट्रिक्ट सोलन में है। ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर 130 पे चलते हैं। विश्व में सर्वाधिक ऋजु भाराश्रित बांध कौन सा है? Which is the highest straight gravity dam in the world. तो भाखड़ा जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। ये भाखड़ा जो है वो highest straight gravity dam in the world है। तो ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अगले प्रश्न में चलते हैं। किसे छोटी काशी से भी जाना जाता है? Which is also known as Chhoti Kashi. तो आपको पता होगा मंडी जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। मंडी को छोटी काशी के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिरमौर रियासत की जो स्थापना थी वो किसने की थी? Sirmaur princely state was founded by. तो राजा रसालू ने सिरमौर रियासत की स्थापना की थी। ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लॉर्ड मेयो ने किस वर्ष शिमला की यात्रा की थी? Lord Mayo visited Shimla in which year. तो ये अठारह सौ इकहत्तर जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अगला है, मोहम्मद बिन तुगलक ने किस वर्ष कांगड़ा दुर्ग पर कब्जा किया? Muhammad bin Tughlaq captured the Kangra fort in which year. तो ये तेरह सौ सैंतीस में मोहम्मद बिन तुगलक ने कांगड़ा दुर्ग पर दुर्ग पर कांगड़ा फोर्ट पर कब्जा किया था। इस वीडियो को ये लास्ट क्वेश्चन है, इसमें बोला गया है कि यमुना का वैदिक नाम क्या है? वैदिक name of river Yamuna is. तो कालिंदी जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। कालिंदी जो है वो यमुना नदी का वैदिक नाम है। तो ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। तो फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में बस इतना ही। आज हमने HP GK के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस किए जो प्रीवियस HPSSC Hamirpur के एग्जाम में ये क्वेश्चंस पूछे गए थे। तो फ्रेंड्स इन क्वेश्चंस के मैंने आपको जितने भी आंसर बताए वो फाइनल आंसर की के अकॉर्डिंग ही बताए हैं जो HPSSC Hamirpur बोर्ड ने जारी की थी। तो आपने क्या करना है, इन क्वेश्चंस के शॉर्ट फॉर्म में नोट्स ज़रूर बना लेने हैं क्योंकि रिवीजन के टाइम ये क्वेश्चंस आपको काफ़ी हेल्पफुल साबित होंगे। ये क्वेश्चंस आपको आगामी HPSSC JBT commission, SI conductor, JOIT post code नौ सौ पैंसठ और वेरियस एग्जाम जो हमीरपुर बोर्ड द्वारा कंडक्ट किए जा रहे हैं और आगे भी किए जाएंगे, उन सभी एग्जाम में ये क्वेश्चंस आपको काफ़ी हेल्पफुल साबित होंगे। तो फ्रेंड्स अगर आप HP TET की तैयारी भी कर रहे हो तो इसके लिए भी मैंने एक अलग से प्लेलिस्ट बनाई है जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। आप वहां पर जाकर वीडियोस देख सकते हो। वहां पर आपको HP TET के रिगार्डिंग हंड्रेड प्लस वीडियोस आपको देखने को मिलेंगी। तो फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में बस इतना ही। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक शेयर एंड कमेंट भी ज़रूर कर दें। तो thank you friends.